तो आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं गुननखंड कैसे करें तो आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिए तो यहाँ पर देखिए फस्ट क्वेश्चन है एकस अस्क्वाइर मैंनस पचीश और सेकेंड क्वेश्चन है एकस के पावर में चार मैंनस छे सब पचीश इन दोनों क्वेश्चन को गुननखंड करना है तो चलिए गुननखंड करते हैं ये दोनों क्वेश्चन को सबसे पहले देखिए फर्ष्ट क्वेस्चन में x²-25 है तो हम इसको लिख सकते हैं x²-25 को हम लिख सकते हैं 5 का अस्क्वाइर 5 का अस्क्वाइर हम लोग इसलिए लिख सकते हैं क्योंकि इसको 5 गुना 5 जब हम करेंगे तो ये 25 ही होगा अब यहाँ पर देखिए x square minus 5 का square यानि कि अगर हम इसको देखते हैं तो ये एक formula में तूट गया कौन सा formula में? a square minus b square में और हम लोग सभी को पता है कि a square minus b square का formula होता है a plus b into a minus b यानि कि यहाँ पर देखिए a के जगह में x है और b के जगह में 5 है तो हम इसको तोड़ देंगे a plus b into a minus b में तो ये हो गया a square और ये हो गया b square तो इसका formula हो जाएगा a plus b into a minus b यानि कि a के जगह में x को रखेंगे और b के जगह में हम 5 को रखेंगे तो a plus 5 यानि की x plus 5 into a minus b यानि की x minus 5 ये इस question का answer हो गया अब हम चलते हैं second question में second question में देखे x के power में 4 है और 625 है तो हम इसको लिख सकते हैं x का square ब्रैकेट बंद और फिर इसके power में 2 minus 25 का square 25 का square अगर हम करेंगे तो ये हो जाएगा 25 गुना 25 और 25 गुना 25 करेंगे तो ये हो जाएगा 625 तो इसको हम लोग लिख सकते हैं 25 का square और x के power में 4 को हम लोग लिख सकते हैं x का square और फिर इसके power में 2 यानि की ये जो 2 है और ये जो 2 है यहाँ पर गुना हो जाएगा तो यह हो जाएगा 2, 2, 4 यानि कि यही 4 यहां प्राप्त होगा अब यहां देखिए अगर हम इसको square माने और इसको b square माने और इसको a और इसको b माने तो यह हो गया a square minus b square तो इसको भी तोड़ देंगे a plus b into a minus b में तो a के जगह में क्या है? x square है और b के जगह में 25 है तो चलिए इसको तोड़ दीजिए a plus b यानि कि x square plus 25 into a minus b यानि कि x square minus 25 अब यहां पर देखिए यह x square plus 25 रहेगा और फिर यहां पर देखिए यह x square है तो x square लिख दीए अब यहां minus है तो minus 25 है यहां पर तो 25 को हम लोग क्या लिख सकते हैं? 5 का square, 25 को लिख सकते हैं 5 का square अगर हम इसको 5 का square करेंगे तो यह हो जाएगा 5 गुना 5 और फिर यह हो जाएगा 55, 25 तब यहाँ पर देखिए X square plus 25 अब यहाँ पर देखिए A square minus B square का फोर्मूला में तूट गया और अभी हम लोगों ने जेश्ट पढ़ा था कि A square minus B square का फोर्मूला होता है A plus B into A minus B तो यहाँ पर देखिए A के जगह में X है और B के जगह में 5 है तो इसको हम लोग तोड़ देंगे A plus B यानि की X plus 5 और A minus B यानि की X minus 5 में तो इस तरह से इस question का यह answer हो जाएगा तो students I hope कि आपको गुननखंड करना अच्छे से समझ में आ गया होगा अगर आपको यह वीडियो पशंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक करें लाई टुरम झालज आपको लाई आपको लाई काल तोस्सक्ट कुश साहिए लाई पॉ+. झाल झाल